Bihar board class tenth first terminal exam 2024 या कह सकते हैं अगस्त मासिक परीक्षा 2024 का हिंदी का original question paper आ गया है दोस्तों, ठीक ना। चलिए हम फटाफट सभी ऑब्जेक्टिव का आंसर करा देते हैं। ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों का पीडीएफ भी मैं आपको डाउनलोड करने बता दूंगा ताकि आप लोग मिला मिला के एग्जाम में छाप सके, ठीक है ना। देखिए एक से साठ ऑब्जेक्टिव देगा जिसमें आपको पचास ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है ओ एम आर सीट पे, ठीक है ना। चलिए फटाफट आंसर सभी का नोट करते जाइएगा। पहला प्रश्न करा है श्रम विभाजन और जाति प्रथा साहित्य की कौन सी विद्या है? तो इसका राइट आंसर एक का आपका बी हो जाएगा निबंध, ठीक है ना। नोट करते जाइएगा, बिल्कुल original question paper है। दो नंबर का रहा है बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? तो दो का बिल्कुल राइट आंसर दो का सी हो जाएगा चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तीन नंबर का रहा है कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट किनके द्वारा दिया गया भाषण है? तो इसका राइट आंसर जो है किनके द्वारा दिया गया भाषण है? तो इसका राइट आंसर जो आपका तीन का बी हो जाएगा भीमराव अंबेडकर। चलिए अगला प्रश्न आपका चार नंबर का है विष के दांत किनकी रचना है? तो यह आपका जो है आपका हो जाएगा नलिन विलोचन शर्मा का, बी राइट आंसर हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको हेल्प मिले। पाँच नंबर का है विष के दांत कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो सबको पता होगा वह जो है मदन है, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए छः नंबर प्रश्न का रहा है कि भारत से हम क्या सीखे किनकी रचना है? भारत से हम क्या सीखे किनकी रचना है? तो छः का राइट आंसर सी हो जाएगा मैक्स मूलर। सात नंबर का रहा स्वामी विवेकानंद ने वेदांतियों का भी वेदांती विनय कहा है, किन्हें कहा है? तो इसका राइट आंसर सात का आपका डी हो जाएगा मैक्स मूलर को कहा है। आठ नंबर का रहा रचनाकार फ्रेडी फ्रेडरिक मैक्स मूलर का निधन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर आठ का ये हो जाएगा अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी में। नौ नंबर प्रश्न करा भारत से हम क्या सीखे कौन सी विद्या है? तो नौ का बिल्कुल राइट आंसर सी हो जाएगा भाषण है। चलिए अगला प्रश्न दस नंबर का है अशोक के फूल, अशोक के फूल किनकी रचना है? तो दस का बिल्कुल राइट आंसर ए हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। ग्यारह नंबर का है ग्रीक भाषा से अधिक पुरानी भाषा कौन है? तो इसका राइट आंसर ग्यारह का ए हो जाएगा संस्कृत। चलिए अगला प्रश्न आपका बारह नंबर, बारह नंबर प्रश्न करा है गुरु नानक किस भक्ति धारा के प्रमुख कवि हैं? तो बारह का बिल्कुल राइट आंसर ए हो जाएगा निर्गुण। तेरह का है गुरु नानक ने क्या कहते हुए अपने प्राण त्याग दिए? तो इसका राइट आंसर जो है आपका हो जाएगा प्रभु, डी राइट आंसर। चौदह का है कवि गुरु नानक ने किस धर्म का प्रवर्तन किया? तो बिल्कुल राइट आंसर चौदह का ए हो जाएगा सिख धर्म, ठीक ना।
सिख धर्म। तो इसका राइट आंसर जो है ना तेरह का राइट आंसर सी होगा, वाहेगुरु, ठीक ना, मिस्टेक हो गया, ठीक। चलिए पंद्रह नंबर करा कवि किसके नाम के बिना यह जीवन व्यर्थ मानता है? तो इसका राइट आंसर पंद्रह का बी होगा राम। सोलह नंबर का रहा गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो सोलह का राइट आंसर ये हो जाएगा गुरु ग्रंथ साहिब। उसके बाद आपका सत्रह नंबर प्रश्न का रहा है, सत्रह नंबर का रहा है कवि रसखान किसके ऊपर अपना स्वर स्वस्त्र न्यौछावर करते हैं? तो इसका राइट आंसर जो है आपका सत्रह का बी हो जाएगा कृष्ण और उनकी प्रज ब्रजभूमि। बी राइट आंसर हो जाएगा कृष्ण और उनकी ब्रजभूमि। अठारह का रहा है कि आठ आठ सिद्धि और नौ निधि से अधिक सुखमय सुखमय को कहा कहाँ मिल सकता है? सुख सुख सम्मान सम्मान है यहाँ, सुख सम्मान को कहाँ मिल सकता है? तो इसका राइट आंसर अठारह का ये हो जाएगा नंद की गाय को चराने में। उन्नीस नंबर का रहा कवि रसखान ने चितचोर किसे कहा है? तो उन्नीस का राइट आंसर जो आपका है आ, हो जाएगा कृष्ण को, ए राइट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर का रहा कवि घनानंद किस काल के कवि हैं? तो इसका राइट आंसर बीस का आपका सी हो जाएगा रीति काल। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इक्कीस नंबर का वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? तो इक्कीस का राइट आंसर बी हो जाएगा दो। ठीक, चलिए अगला प्रश्न आपका बाईस नंबर का रहा अ किस प्रकार का वर्ण है? तो बाईस का राइट आंसर ये हो जाएगा स्वर वर्ण। तेईस का ट का उच्चारण स्थान क्या है? तो तेईस का राइट आंसर ये हो जाएगा मूर्धा। चौबीस का राइट संधि कितने प्रकार की होती है? चौबीस का राइट आंसर सी हो जाएगा तीन। पच्चीस का राइट उन्नति शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो पच्चीस का राइट आंसर बी होगा उत्जोड़ नति। उसके बाद आपका छब्बीस नंबर का है सुजोड़ आगत से कौन सा शब्द बनेगा? तो छब्बीस का राइट आंसर ये हो जाएगा स्वागत। सत्ताईस का है सर्वोदय शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो सत्ताईस का राइट आंसर ये होगा सर्वजोड़ उदय। अट्ठाईस का है निम्नलिखित में निम्नलिखित में शुद्ध शब्द कौन सा है? तो अट्ठाईस का राइट आंसर बी हो जाएगा क्षमा। उनतीस नंबर का रहा है कि भारत शब्द कौन सी संज्ञा है? तो उनतीस का राइट आंसर ए हो जाएगा व्यक्तिवाचक। अगला प्रश्न आपका तीस नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में समूहवाचक संज्ञा कौन है? तो तीस का राइट आंसर बी हो जाएगा गुच्छा। इकतीस का रहा है बड़ों को आदर दो, इस वाक्य में कर्म कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर इकतीस का सी हो जाएगा को। बत्तीस का राय हिमालय से गंगा निकलती है, यह वाक्य किस कारक का उदाहरण है? तो बत्तीस का राइट आंसर बी हो जाएगा आपादान।
तैंतीस का रहा के प्रश्न करने के लिए जिन सर्व जिन सर्व का प्रयोग किया जाता है उन्हें कौन सा कहते हैं? तो इसका राइट आंसर जो आपका तैंतीस का बी हो जाएगा, प्रश्नवाचक कहते हैं। चौंतीस नंबर का जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषताएं बताएं उसे क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर चौंतीस का सी हो जाएगा, विशेषण। पैंतीस का रहा जिन शब्द से किसी काम का करना या समझना, जिस जिस शब्द से किसी काम का करना या होना समझा जाए उस आ, उसे क्या कहा कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर पैंतीस का बी हो जाएगा, क्रिया। छत्तीस का राय निम्नलिखित में समुच्चय बोधक शब्द कौन सा है? तो इसका राइट आंसर छत्तीस का ए हो जाएगा। और सैंतीस का राय कि वनियों के मेल से, ध्वनियों के मेल से, ध्वनियों के मेल से बने सार्थक ध्वनि वर्ण समुदाय को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर सैंतीस का ए हो जाएगा, शब्द। अड़तीस का राय ऐसे शब्द जो संस्कृत से विकृत होकर हिंदी में आए हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर जो है हो जाएगा तत्सम। उनचालीस का राय ऐसे शब्द जिनके खंड सार्थक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उनचालीस का राइट आंसर बी हो जाएगा, यौगिक। ठीक, उसके बाद चालीस नंबर का राय कि निम्नलिखित में रूढ़ शब्द कौन है? तो चालीस का राइट आंसर ये हो जाएगा लाल। उसके बाद इकतालीस नंबर का है परहित के लिए शरीर का को शरीर को कौन धारण करता है? तो राइट आंसर इकतालीस का सी हो जाएगा। उसके बाद बयालीस का है स्वदेशी कविता के आधार पर कवि को भारत में क्या दिखाई नहीं पड़ती है? तो राइट आंसर बयालीस का सी हो जाएगा, भारतीयता। तैंतालीस का है भारत सौभाग्य नाटक किनकी रचना है? तो इसका राइट आंसर तैंतालीस का ये होगा प्रेमघन की। चौवालीस का है स्वदेशी कविता में कवि ने कवि ने तूफानी किसे कहा है? तो इसका राइट आंसर चौवालीस का ये हो जाएगा नेता को। पैंतालीस का है मैक्स मूलर की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं? तो पैंतालीस का राइट आंसर बी हो जाएगा गाँवों में। उसके बाद छियालीस का राय लेखक के अनुसार नाखून का बढ़ना किस गुण का प्रतीक है? तो छियालीस का राइट आंसर सी हो जाएगा पशुता का। उसके बाद सैंतालीस का राय स्वतंत्रता शब्द का पर्यायवाची रूप निम्नलिखित में कौन है? तो राइट आंसर सैंतालीस का बी होगा स्वाधीनता। अड़तालीस का राय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर गरीबी और उत्पीड़न से बड़ी समस्या किसे मानते हैं? तो राइट आंसर बी हो जाएगा जाति प्रथा को। उनचास का राय मदन और कासू के झगड़े में किसकी जीत हुई? तो उनचास का राइट आंसर बी हो जाएगा मदन की। पचास का राय नमा घनानंद ने किस भाषा में कविता लिखी है? तो राइट आंसर बी हो जाएगा ब्रज भाषा में। इक्यावन का राय प्रेमघन किस युग के कवि थे? तो इक्यावन का राइट आंसर बी हो जाएगा द्विवेदी युग के। उसके बाद बावन का राय स्वदेशी कविता में किसकी पहचान समाप्त हो गई है? तो राइट आंसर ये हो जाएगा भारतीय की।
उसके बाद आपका बावन का है स्वदेशी कविता में किसकी पहचान समाप्त हो गई है? बावन तो हो गया। तिरपन कह रहा है कि उल्टी गंगा बहना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो तिरपन का राइट आंसर ये हो जाएगा प्रतिकूल कार्य। चौवन का है कलम तोड़ना मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में कौन है? तो चौवन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, बढ़िया बढ़िया। उसके बाद नहीं दिख रहा बढ़िया, चलिए बी मार दीजिएगा चौवन में। पचपन करा आम के ना आम के आम गुठलियों के दाम लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो पचपन का ए राइट आंसर हो जाएगा दोहरा लाभ। छप्पन करा निम्नलिखित में कौन अग्नि शब्द का पर्यायवाची रूप है? तो बी हो जाएगा पावक। उसके बाद देखिए संतावन करा है अमृत शब्द का विपरीतार्थक शब्द रूप निम्नलिखित में कौन है? तो संतावन का राइट आंसर डी हो जाएगा बीस। उसके बाद अंठावन का है पथ का प्रदर्शन करने वाला क्या कहलाता है? तो राइट आंसर ये हो जाएगा पथ प्रदर्शक। उनसठ का है जिसके पानी हाथ में चक्र है के लिए एक शब्द क्या है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा चक्र पानी। साठ का ईंट का जवाब डॉट डॉट से देना, यहाँ रिक्त स्थान में सही शब्द क्या भराएगा? तो इसका राइट आंसर जो है बी भरा जाएगा, ईंट का जवाब पत्थर से देना। तो साठ में आपको पचासी बनाना है, मैंने सबका उत्तर बता दिया है। अब चलिए हम आपको पीडीएफ डाउनलोड करने बता देते हैं। सिंपल से आपको गूगल खोल लेना है, गूगल में सर्च करना है S K knowledge class. S K knowledge class लिख के आपको सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर में वेबसाइट आएगा S K knowledge class dot com, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करिएगा नेक्स्ट पेज खुलेगा। अब आपको ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ आपको एक आंसर की वाला टैब दिखेगा, ठीक ना, आंसर की, इस आंसर की पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ ओपन का ऐड दिखेगा, ऐड पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ 10th August monthly exam 2024 original question paper, इस पर क्लिक करना है। यहाँ सारा जानकारी पढ़ लेना है। नीचे यहाँ लगा दिए हैं, हिंदी का भी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव लगाए हैं, संस्कृत का भी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव लगा दिए हैं, आके डाउनलोड कर लीजिए।